क्या था एक जंगल में एक कोयल रहती, कोयल विचारी बहुत मीठा बोलती है, कोयल ये की थी और उस जंगल में भी कोवे ज़्यादा, कोवे काम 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 करते हैं, कोयल बोलता है, कोयल को लगा, मैं अच्छा बोलती हूँ, मुदुर बोलती हूँ, मैं ही जीतूँ, कोवे और कोयल में कोम्पुटिशन हुआ, अब क्या आये के, मैंने देने के लिए ज़्याद्मी बनाएं, तो कोवे बनाएं, कोवे ज़्यादा थे, कोयल भी बिचारी बोली, कोवे भी काओ काओ जैसा उनको आता था, बोला, कोवे इनको लगा के, फर्स दाइस मों मुझे ही मिले, कोवे ने क्या किया कि कि फर्स प्रैज भी कोवे को दिया, कि कोवे होते हैं, अपनी जात्य लोगों को ही प्रसंता ज्यादा देते, इसलिए आप देखना, तो कोवे वी रोती है, व Ole होते है, वो अजार थावत के, ये संसार का नियम है, ऐसा नहीं होगा कि एक लाग कोईल होंगी और स्वापचास कोवे होंगे कोवे पांसो एक साथ होंगे एक साथ काथ प्रिश्ची में एक साथ जुन्ड के जुन्ड बना के रहते और उन्होंने कोईल पे प्रहात करना सुन किया तुकी होगी कोईल रोने लगी इतने में क्या बाज उपर से उड़ता जा रहा था उस बाज ने देखा को ये तो बहुत गलत हो रहा है वो नीचे आया और उसने एक जपटा मारा पहले तो कोवों को बगाया और उस बाज कोईल को उठा करके अपने पंजों में बकड़ करके पहसी जगे लेगया और उसने का कोईल अब तू यहां आनन्द से रहें तो कोवेक और आपे तन्सार में कोवों की कोई कमी नहीं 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 वो काम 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 करते रहेंगे आप कोयल की तेरे मदूर मदूर बोलते रहेंगे तो कमी कमी आपकी जिन्दगी में खुरू रूपी बाज आते हैं आपको जबट्टा मार करके उठाते हैं और आपको ऐसे इस्थान पर बिठा देते जहां आप आनन्द मगन हो सकते हैं कभी कभी आपके जिन्दगी में ऐसा जबटा आता है कि आपको एक शक्ती उठा करके आपको कवों से अलग कर देती है आपको बता देती है कि तुम कोयल हो तुम अपना सवाब मिठा बोलना मत छोड़ो इन कवों के साथ तुमारा रहना ठीक नहीं है रहो तो भी अपने अंदर आत्मलीन रहो अपने वानी पर एकागर रहो अपने भाव में एकागर रहो अपने चित्न में एकागर रहो और जो तुमारा सवाव है उस सवाव को कभी मत च्याबो यह गुरू आकर अपने गोयर रुपी शिश्य को यही ज्ञान प्रुलान करते इसलिए गुरू कभी कभी आते हैं आके आपनी जिन्दगी में ज्यादा हो गयाते हैं